हेलो दोस्तों नमस्कार मौश्मतक राजस्तान भी आठी स्नल पर आप सभी का हार दिक स्वागत हैं आईए दोस्तों बात करते हैं तुफ़ान वीपरज़ोय के परबाव से आज राथ राजस्तान के किनकिनी लाकों में होने वाली है बारिश्की के दुदियां और किनकिनी इलाकों में आज राद तुफ़ानी हवाओं के साथ होने वाली है भारी बायरशकी के दुदिया ये समपूरण जानकारी आपको इसी वीडियों दी जाएगी तो दोस्तों वीडियों को अंतक जुरूर देखें और यदि आप सेनल पर नए हैं तो आप अपने सेनल मौशम तक राजस्तान DRT को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि इस सेनल पर राजस्तान के मौशम से जड़ी हर अपडेट समय पर सटिकता के साथ मिलते रहेगी तो दोस्तों आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके इलाके में इस तुफान के परवाव से किस परकार की बारिश की गद्या हुई और आपके इलाके का कैसारा मौशम तो वर्तमान में देखा जाए तो सामर साड़े साथ बजे के अनुरसार राजस्तान के किनकिन इलाकों में बारिश की गद्या जारी हैं और इस तुफान के परवाव से आज राजस्तान के किनकिन इलाकों में होने वाली हैं बारिश की गद्या तो वर्तमान में देखा जिसके प्रभाव से आज रात बाड में जालोर बालोतरा से लगा कर शिरोई सांसोर उद्यपूर डूंगरपूर के कहीं इलाकों में तो जैसलमेर के कहीं इलाकों तक मध्यम से तेज तो कहीं कहीं इलाकों में फारी बरश की गदियां देखने को मिल सकती हैं इस तुफान पलश डवलोडी के परभाव से राजस्तान के उत्री जिलों की बात करें तो सरी गंगानेगर हन्मानगर छे लगा कर विकाने शुरू जुनुन के कही इलाकों में तो जैपुर्शंबा के कही इलाकों में खंड बरश की गदियां से संभावी थे हैं होसकता है कुछ इलाकों में तेज बरश की गदियां देखने को मिले इस तुफान की परभाव की बात रहे हैं तो आज रात इस तुफान के परभाव से मद्यम स्तेज तो कुछ इलाकों में भारी बरश की गदियां होने वाली हैं ये बारिश की गद्वियां जैसलमेर, बाडवे, जालोर, शांसोर, पालोतर वजोधपुर के कहीं लाकों में संभावित हैं विसे इस बात करें तो इन लाकों में किस परकार की बारिश की गद्वियां रहने वाली हैं क्योंकि तुफान जैसे ही गुजरास से आगे बढ़ा हैं तो ये मजबूत होते वे नज़रा रहा हैं क्योंकि इंचोत्र में वायुदा और तापमान पलस इंचोत्र में प्राप मात्रा में नमवी मौजूद हो दें के कारण को तुफान कमजोर होने के बापजूद उल्टा मजबूत हो हैं जिसके प्रबाव से इंचोत्र में आपको भारी तेज धाओं के साथ अतिवस्टी की गद्वियां बाड़ में जालोर शांसोर से लागा कर बालोत्रा के कहीं इलाकों में तो जोद्पूर उध्यपूर शिरोई पाली जालोर के कहीं इलाकों में देखने को म मिल सकती हैं वर्तमान में देखा जाए तो राज़िस्तान के किनकी इलाकों में आने वाले 120 कंटों के अंदर होने वाली है बारिश्की के दुटियां विसस्त बात के वर्तमान में दूफान गुज़रात के उत्री भागों में ंवकर के आसपास क्या थे थे हैं इसके प्रभाव की बात करें तो सरपरतम बाकासर धोरी मिना सासोर भीनमाल सुराना के आसपास सिलागर इन संपूर शत्र में कहीं कहीं इलाकों में तुफवानी हवाओं के साथ तेज बर्ष की जियां तो कहीं कहीं इलाकों में बुंदावानी के साथ भारी बर्ष की जियां कि भालू को मिल रही हैं। ये बर्स कि गद्या आज़रात में बढ़ने वाली है। कई पोकरन फंलोदी सरीमॉन गिर्ड कोई अंते घृत ब्रस कि गद्या stretching हैं। सोटन गडर और पल्ड़र और स्पीन है यह मुठाद मुखाई ब्रस कि गद्या को बनिय करते 120 किन्टों तक इस 17 में बर्ष की गिद्याँ जारी रहने की समभावना हैं क्योंकि इस तुफान के आउट फ्लो साथ ही WD से आने वाली नमी के परवाव से देखा जाई तो पाकिस्तान के कहीं इलाकों में आपको घने वाल देखने कुल रहे हैं और इन 17 में भी WD के पाली शोजद देवगर भी वाड़ के कहीं इलाकों की बात रहे हैं तो कहीं कहीं इलाकों उत्री गुजरात की इलाकों की बात रहे हैं तो इन 17 में कहीं के बात जैसे आहलात पिछले 27 गंडों से लगाता देखने कुल रहे हैं दोवार का साल सालय से लगा कर जामनगर मोरभी गुजगांदी दाम भुज मंडावी के आसपा समगोन इलाकों में फारी से अती भारी बात रहे हैं पिछले कहीं गंडों से लगाता देखने कुल रहे हैं जिसके प्रवाव से इन तेज तूफ़ानी अवाओं के साथ आने वाले सौबिस किंटों के अंदर संभावी थे हैं तो दोस्तों मौश्रम तक राजस्तान डियार्टिक सिंदर पर अब के लिए तना ही थेंक्यू दोस्तों नमस्कार जैहिन जैवार